तीन सब्रूनों का कॉंटेंट और इंटेंट क्या है हम दो और हमारे दो इस पर चलाएंगे पहला अप्शन खूख, दूसरा अप्शन फिर अजारी, तीसरा अप्शन आटब अच्या ये तीन ओप्शन आपने दिये उन्यासी दिन का किसान आंदूलन हो चला है जनवरी और फरवरी में कितना घमासान चला, ये हमने और आपने देखा लेकिन हाँ, अब किसान आगे के लिए क्या तैयारियां कर रहा है और राहुल गांधी इतने अग्रेसिव क्यों हो गए है लेकिन किसी भी तरह का की अराजक स्थिती में या देश द्रोही या देश विरोधी स्थिती के लिए क्या इंसाइट स्टोरी और किस तरह का प्लाइन सरकार ने तयार किया है ये आपके लिए जाना बहुत जरूरी है राजस्तान में क्या होगा? राजस्तान की पंचायत में क्या रहेगा? और मेरट में अगर आज प्रियंका गांधी हैं इसके माइने क्या है? कॉंटेंट और इंटेंट की बात अगर राहुल गांधी कर गए है और हम दो हमारे दो पर इतना संग्राम क्यों छिला है अगले एग घंटे एसी पर बहस होगी उन्यासी दिन का क्रिशिक कानून के खिलाब आंदोलन हो चला है नमस्ते मैं राशिद उन्यासी दिन के बाद सरकार समधान ढूनने के फिराक में है लेकिन किसानों की तैयारी बहुत बड़ी है किसान ये कहने लगे हैं कि मार्च, अप्रेल, माई, जून के लिए अब तो बड़ी तैयारी करनी होगी और गर्मी में घमासान बढ़ाने के लिए कैसे एसी लगाए गये हैं कैसे बाकि इंतजाम किये गये हैं कैसे CCTV कैमरे बढ़ाए जा रहा हैं सिंगू टिकरी खाजी पूर बॉर्डर पर हम आगे आपको बताएंगे और दिखाएंगे क्योंकि ठंड में छिडी थी रार लेकिन गर्मी में कर देंगे आर पार और आर पार में क्या होगा ये आप अगले एक घंटे में जान जाएंगे लेकिन इस बीच विपक्ष की तरफ से लोग सभा में जब राहूल गांदी बोले जम करके बोले अग्रिसिव स्पीच दी एक किस मिट के भाशन में किसान बहाना था हम दो हमारे दो वाला निशाना था ये निशाना क्या था एक बाद फिर से आपको याद दिलाएंगे सरकार विपक्ष अभी ताड रहे हैं लेकिन किसान आंदोलन कैसे दोफाड हो गया है ये भी आपके लिए जानना जरूरी है गुर्णाम चडूनी का नया बयान क्यों इस सरफ इशारा कर रहा है कि आंदोलन दोफाड हो गया है लेकिन प्रियंका गांधी ने प्रयाग राज में डुपकी लगाई राहुल गांधी ने चुटकी ली लेकिन अब किसानों ने ये कह दिया है कि राजस्तान में आज सभी टोल को फ्री कर देंगे 18 फरवरी से रिलो को आंदोलन चलाए जाएगा चका जाम फिर से करने की रूप रेखा आगे के लिए हम तैयार करेंगे कांग्रेस आरेलडी के इंट्री हो गई है तो ऐसे में क्या सियासत से निकलेगा समधान 18 दिन के बाद क्या बढ़ जाएगा घमासान और गर्मी में क्या बहुत बड़ा आरपार होने वाला है मार्च अप्रेल माई जून के लिए किसानों ने जो बड़ी तैयारी की है इस पर अब सरकार क्या करेगी दिली पुलिस क्या करेगी यूपी पुलिस क्या करेगी और यूपी की सरकार, डिली की सरकार, हरियाना, पंजाब, राजस्तान की सरकारे क्या करेंगी पहली बड़ी खबर नए किस्षी कानूनों के खिलाफ, कौंग्लिस कालला बोल आज किस्षान पंचायतों में शामिल होंगे राहुल गांदी, प्रियंका गांदी अब दो तस्वीन आप देख पा रहा हैं, आज राहुल गांदी राजस्तान में खिलाफ, किस्षान पंचायत में शामिल होंगे तो प्रियंका गांदी यूपी के मेरट में मोचा सवालेंगी लेकिन इन सभी खबरों के बीच में लोग सभा में जो राहुल गांदी ने 21 मिनट का भाशन दिया इस भाशन के जरीए भवश की रूप रेखा क्या ना जरारी या पिर नहीं लेकिन भाशन के बाद इस बात की क्या गैरंटी है कि राहुल गांदी दोबारा से पाला छूकर के भागने वाले पुलिटीशन साबित नहीं होंगे लेकिन हम दो हमारे दो के जरीए राहुल क्या कहना चाते है प्रधान मंत्री के तीन option को लेकर के राहूल ने क्या बताया है content और intent को लेकर कल से लेकर के अभी तक कितना बवाल मचा है एक बार आप देखें सुनें उसके बाद debate को मोपेन करेंगे तीन कानूनों का content और intent क्या है तो पहले कानून का content क्या है पहले कानून का content है कि कोई भी व्यक्ति देश में कहीं भी कितना भी आनाज सबजी फल खरीच सकता है तो पहले कानून का content मंदी को खतम करने का है इसका लक्ष मंदी को खतम करने का है दूसरे कानून का कॉंटेंट जमाखोरी को अंडिमिटेड तरीके से हिंदुस्तान में चालू करने का तीसरा कानून का कॉंटेंट, जब एक किस्तान हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योगपती के सामने जाकर अपने अनाज के लिए अपने सब्जी के लिए अपने फल के लिए सही दाम मंगे तो उसे अदालत में नहीं जाने दिया जाएगा पीसरे कानून का कॉंटेंट किसानों की खेट चली जाएगी किसान को सही दाम नहीं मिलेगा चोटे दुकानदारों की दुकान बंद हो जाएगी और सिरफ सिरफ दो लोग हम और हमारे हम दो और हमारे दो इस देश को चलाएंगे हिंदुस्तान का फूड लिक्रियोरिटी का सिस्टम है वो नश्च हो जाएगा और पहली बार सालों बाद एक बार फिर पहली बार हिंदुस्तान के लोगों को भूख से मरना पड़ेगा जाल मंत्री कहते हैं कि मैंने आप्शन दिया है हाँ आपने आप्शन दिया है तीन आप्शन दिये है पहला आप्शन भूख दूसरा आप्शन भेरज़ारी तिसना ओक्षन आटा बच्टिया ये तीन ओक्षन आपने दिये हैं हमारी डिबेट की लाइन बिलकु सीधी है कि सरकार ढूने समधान क्या गर्मी में बढ़ने वाला है घमासान जनवरी और फर्वरी में छुड़ी रार क्या आगे आरपार के लिए बहुत बड़ा संग्राम होने वाला है और गर्मी से लेकर के आक्टूबर तक अगर किसानों ने बैटने की बात की है तो फिर ऐसे में सरकार क्या करेगी अंदुरूनी मन्थन क्या चल ला है और अगर राहूल गांदी अब अग्रेसिव होने की सोच रहा है राहूल गांदी और प्रियंका गांदी अगर पूरे उत्तरप्रदेश का दौरा कर रहा है राजिस्तान का दौरा कर रहा है प्रयाग राज में जाकर के आच्छमन से लेकर के डुपकी भी लगा रही है अगर प्रियंका गांदी तो फिर इसके माइने क्या है मौनिया मवस्या काहला के दिन रहा लेकिन उससे पहले सहरान पुर्भी प्रियंका गांधी गई है और हाँ बड़ी बात ये है कि नाओ आगे बढ़ाने वाली खेवईया भी बन करके कल प्रियंका गांधी ने दिखाया था इसका मतलब क्या है क्या कुछ बीड़ा पार लगाने की कोशिश है और कॉंग्रेस का पुलिटिकल रिवाइवल का लाँच पैट कोई जूड नहीं है लेकिन आज किसान आंदोलन की दस बड़ी खबरे क्या हैं सबते पहले आप जाने उसके बार डिबेट को हम कर देंगे ओपन आज 19 दिन का हो गया है किसान आंदोलन राईल गांधी राजस्तान में दो दिन है सभ़ा करेंगे कल्ट्राक्टर रैली भी करेंगे किसान अब देश भर में महा पंचायत की तैयारी कर चुके हैं कश्मीर से कन्या कुमारी तक प्रियंका गांधी आज मेरट में किसान सभा को संबोधित करेंगी किसानों ने आंदोलन की जगह पर CCTV क्यामरे लगा दिये गई दिये हैं राकेश टिकेट मुरादबाद में दो किसान पंचायत आज करेंगे भाशन सुनने के लिए स्क्रीन और गर्मी के लिए एर कंडिशनर लगने शुरू हो गया है सिंगू बॉर्डर ठिक्री बॉर्डर पर किसान आंदोलन में अब यूपी और हरियाना का दबदबा बढ़ गया है पंजाब का प्रभाव कम हो गया है क्योंकि खापों ने बागदोर समाल ली है इसकी वज़े क्या है आगे हम आपको बताएंगे और दस्वीं बड़ी खबर यह है कि 18 फरवरी को रेल लोको आंदोलन करेंगे किसान यानि पहले चक्का जाम किया भारत बन भी किया और अब किसानों का ये कहना है कि हम अब असहयोग आंदोलन और रेल लोको अभियान चलाएंगे क्योंकि आक्टूबर तक यानि गांधी जैनती तक हमें यहां बैटना है लेकिन गांधी जैनती तक बैठने की इंसाइट स्टोरी क्या है और गर्मी के लिए किस तरह की स्ट्राटजी बनी है हम दो हमारे दो के नाम पर कितना घमासान है डिबेट को उपन कर देते हैं हम जितने गेस मेरे साथ में जुड़े हुए है भातीर जनता पार्टी के नेता विरेंद्र बबबर मेरे साथ में है एड़ोकेट सुमन अरपन है और अजय अरोडा कॉंग्रेस के नेता है विवेक साइलस समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता योगेश तलान है किसान नेता योगेश तलान जी पहला सौल मेरा आप से है क्या ये बास सही है कि आप लोगों ने आरपार कर लिया है और गर्मी के लिए बड़ा मुर्शा तयार कर लिया है और गर्मी के लिए अगर मुर्शा तैयार किया है रेलोको अंदोलन से लेकर क्या सहयोग अंदोलन के नाम पर आप जैसे किसान नेता ब्लैक मेल नहीं करेंगे इस बात की क्या गैरंटी है यह सब ठीक नहीं है ब्लैक मेलिं गरना और सरकार क्या बिरोद करने का उती के सहती तो यह सारी चीजह और यह जिस तरह की प्रहलात पैदा किये गहें इसकी दुन्दार सब्सक्राइब आज देश को जिस परकार से किसानों को भरबाद करके देश को गड़े में धकिला जा रहा है इसकी पूर्टे सरकार जिम्मेदार है जिस परकार सरकार जवरन की ये कानूं को पना चाहती है किसानों के उपर जिस परकार किसानों को रौदना चाहती है किसानों को नश्ट करना चाहती है ये सरकार ये उसी का एक बिपाई दे रहा है कि बेशी पूरात हो गई है कि बेशी नहीं तक है कि बेशी आए दिली मंने को कहा है फोर। के लिए कांड हुआ है अब सब लोग जानगे पुरा तेश जानगे है यह किस नहीं बोलेंगे आपको इस बात की चिंता है कि तावर का नुक्तान हो रहा है प्रदानमंत्री जी को इस बात की चिंता नहीं हुई कि जहां दोस्तों किसान सहीद हो गए इस पर कुछ भी नहीं प्रदानमंतरी तो जानते ज्याधा कीमत आज उनको प्रक्रों की नजर आ रही है यह अज ठीक है अज अरोग जी के पास में चलते हैं आप ने लेकिन यह नहीं नहीं बताय कि गर्मी के लिए किस तरह का मुर्चा तयार किया गया है लेकिन अजय आरोग जी के को भी लेकर के बात की पीम के तीन आप्शन को भी लेकर के बात की और उसके बाद फिर मौन भी रखवा दिया हाला कि लोगसभा में सभापती महुदय को यह भी कहना पड़ा कि यहां पर अगर मौन रखवाना ही है ना यह सब फैसला हम करेंगे आप नहीं करेंगे एनरजी आ लड़ाई रलेगी ये एनरजी उन किसानों के पसीनों की है जो इतने चीज़ से अंदोलन में बेठे हैं ये उस धक्की पुथ द्वारा जो अंदोलन चल रहा है काले कानून के विरोद में ये एनरजी वो है राशील जी वह है जो भारत की आवाम के लड़ाई रलेगी राशीर जी राशी जी ये नर्जी वह है जो सरकार को चेताएगी कि आप गलत काम कर रहे हो किसानों के वुरूद काम कर रहे हूँ और हम दो और हमादे नारु आप चल रहे हो यह अच्छा विरेंद बबर जी अगर राहुल गांदी में इतने इनरजी आ गई है और राहुल गांदी ने अगर इतने सवाल किये है तो उसके जवाब तो आप लोगों को देना चाहिए पहले कानून के कॉंटेंट पर भी बात किया और इंटेंट पर बात क तीसरे कानून के कॉंटेंट पर कहा जब एक किसान हिंदुस्तान के किसी बड़े उद्योगपती के सामने जाकर अपने उपच के लिए सही दाम मांगेगा तो उसे अदालत में जाने का हक नहीं होगा इसका जवाब आप लोगो कब देंगे ये कॉंटेंट और इंटेंट क तो कोई आवशक्ता ही नहीं थी प्रभान मंत्री की पहले भी बार बार स्पष्ट कर चुके हैं लोग सभा में भी कर चुके हैं राज्य सभा में भी कर चुके हैं कि ये सब ऑप्शनल है इसी के साथ कोई बंदिश नहीं है कि आपको इन सब चीजों को मानना ही है इसी ट्र प्रादान को सब्सक्रांच जो उस देश में उस देश के अंदर जिसरे के प्रदान मंत्री उस स LAUGH प्रादान मंत्री उसुषार्ड ही जिनों गर्ट निदी के और शी amazon reference तो आप कमच सकते हैं कि हम भार्तिय जन्ता पार्टी की सरकार, मोदी जी की सरकार, NDA की सरकार, किसानों की उन्रस्थी के लिए किसी की मेजारी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो ने सिर्फ हम दो हमारे दो आली सरकार चल लई हैं और ये हम दो हमारे दो का मतलब क्या है। लेकिन इन्फोग्राफिक स्टूडियो में कुछ और भी जानकारी इन्जार कर रही है व्यूवर्स का। इलेक्ट्रिक फैन लगाय जाने की तैयारी है और एर कंडिशन पूरी तरह से क्याम को बनाय जाने की फिराक में भी ये किसान नेता हैं। सिंगू टिकरी बॉर्डर पर 100 CCTV कैमरे लगाय जा रहा हैं ताकि अगर कोई भी आंदोलन के नाम पर भढ़गाने की कोशिश करे या आंदोलन को बदनाम करने की कोशिश करे तो उनके पास में पूरी फुटेज रहे और जब भी कभी सबूत की जरूरत रहे तो ये सबूत सिंगू टिकरी बॉर्डर पर 10 एहम इस्थानों पर LCD स्क्रीन भी लगाई जाएगी ये भी फैसला किया गया है लेकिन किसान तयार है और आंदोलन के नाम पर कितने हतियार हैं अब आप ये देखें पसायोग आंदोलन यानि हुका पानी फल सब्री दूट सब बंद करेंगे रेलो का अभियान जो 18 फरवरी से चलने वाला है टोल फ्री राज़सान में आज किया जाएगा मशाल जुलूस राज़सान से लेकर के हरियाना तक निकाला जाएगा चका जाम भारत बंड ट्रैक् चेंज हो गई है ट्रैक्टर परेट से पहले तक पंजाब का दबदबा था किसान अंदोलन में लेकिन अब हरियाना और यूपीais का दबदबा काय्म हो गया लेकिन अब राकेश ठिकैत और रिशीपाल अमबावत ये दो नाम हैं हर फैसले में इन्हें शामिल किया जा रहा और इनके बिना कोई भी डिसीशन नहीं लिया जा रहा है 26 जनवरी के बाद पुंजाब के ज़्यादा तर किसान वापस घर चले गए लेकिन आंदोलन तूटने लगा हरियाना और यूपी के किसानों ने मोचा समाल लिया है यूपी में बालियान और 84 खाप समेथ थांबेदारों ने मोचा समाला है और हरियाना में कंडेला, सर्व खाप, दहिया, दला, सरोहा खाप ये पुरी तरह एक्टिव हो गया है खापों ने अब तक करीब एक करोड रुपे से ज़ादा का चंदा जुटाया है योगेश तलान जी, क्या यह मना जाए कि आंदोलन जब डाइलूट होने लगा था, आंदोलन कमजोर होने लगा था तो ऐसे में आप लोगों ने खाप के हाथ में बागदोर दे दी है खापों ने अब तो यह बी आप कोई और नहीं है, कभी किसानों का एक संक्षन के रूप में उसको कहा जा सकता है और यह भावना है उनकी किसी भी प्रकार से सहयूब करने में अपने आपको सक्षम पाते हैं और वो सहयूब कर रहे है टीक है अपनी भावनाव से मदद कर रहे हैं यह आप कहा कहना विवेक साइलस के पास पर चलता है समाजवादी पार्टी के नेता है विवेक साइलस उतर प्रदेश में जितने अक्टिव आर लडी और कॉंग्रेस नजर आ रही है किसान क्रिशी कानूwn को लेकर या पिर आंदोलन को लेकर कि उतनी एक्टिवनेस क्यों नहीं आखिलेश में शुरुआते दिनों में तो आखिलेश ने लग बग लग बग चक्का जाम भी किया साइकल यात्रा भी निकलने की कोशिश की पद्यात्रा भी करने की कोशिश की गिरफतारी भी दी लेकिन अभी कहां है अखलेश समाजवादी कहां है धर्ती पुत्र लोग कहां पर है धर्ती पुत्र लोग किसानों के साथ थे किसानों के साथ हैं और किसानों के साथ रहेंगे आज भी जितनी भी हमारी हर जिले की यून कि जाके हाई कोर्ट से जमानत करानी पड़ी, दस दस पंदा पंदा दिन जेल में रहे हमारे कारे करता है, लव लुवान हुए, तो ऐसा नहीं है कि समाजवादीक पार्टी जो है, वो किसानों के साथ नहीं है, या आपको लगता है कि हम उनके साथ नहीं है, कॉंग्रेस और पार्टी जादा है, हाँ ये बास सच है कि पच्ची मुत्रपरदेश का इलाका जो कि उत्तरपरदेश की हुकूमत तै करता है, वहाँ पार पूरी तरह से फिज़ा बदल चुकी है, एक सो बीस विदान सभा हैं, वहाँ पर एक और अठारा संसद है, आज अगर आप देख तो पच्ची मुत्रपरदेश में खास तौर से वह अंदोलन मद्ध की तरह पुर्वांचल की तरह बहुत तेजी से बलता जा रहा है, पोस्टर बैनर लग रहे हैं गाहों के बाद कि भार्तियंता पार्टी के नेता, प्रवत्ता या कोई भी बड़ा च्छोटा मंत्री की एंट्री बैन है, किसा राज सम्मान स्वाविमान के लिए मजबूती से खड़ा है, और समाजवादी पार्टी उनके साथ मजबूती से खड़ी है, और धरम और जाती की राशीत भाई जो राजनीत उत्ता परदेश में होती है, वो दिखा दिया है किसानों ने, चाहे आप गुज़ाद देख लीजिए, चाहे जाटों को देख लीजिए, मुसल्मानों को देख लीजिए, आज तीनों एक मंज़ पे खड़े होके, भारती जन्ता पार्टी की इस काले कानून का विरोध कर रहा है, ये सबसे अच्छी बात है, ये आज जो जाती की राजनीत होती है गुज़ाद देख लीजिए, विवेड़ बात में मुझे कुछ अलगी नजर आ रहा है, आपने कहतो दिया कि धर्म के नाम पर आप कोई भी आगे आने की कोशिश नहीं कर रहा है, बस एक पार्टी ही है, जो साम्तदाइक राजनीती करती है, लेकिन आपकी जबान पर अलगे से कुछ जातियों को एक जुट करने की कोशिश हो रही है, और आप लोग का इसमाल किया जाएगा, क्योंकि कहते हैं, यूपी जो है जातिवाद की सबसे बड़ी प्रयोक्षाला है, मंडल और कमंडल के बिना यहां की राजनीती नहीं होती है, और किसान आंदोलन के साथ में मंडल कमंडल जुडने लगा है, अगर विवेक साइलस की जबान पर जाट आ गए हैं, गुर्जर आ गए हैं, और राचबूत आ गए हैं, मुसल्मान आ गए हैं, देखिए यो तो किसानों में कोई जाती नहीं है, सभी जातियों में किसान है, और आज यह स्थिती जाए है, रही बात किसान को इस्तेमाल करने की, तो किसान को अच्छी तरह से यह पता चल गया है, कि कौन्छी सरकार उनके लिए क्या कर रही है, और यह सब्सक्राइब को इस तो इस वाद बड़ी खबर ब्रेकिंग निउस यह है, आज यूपी के मरादबाद में किसानों क पंचायत है, दोनों पंचायतों में शमिल होंगे राकेश टिकायत, किसानों के मुद्धे पर एक जुट होना है, विपक्ष को यह राकेश टिकायत का कहना है, और राकेश टिकायत का एक बयान भी हमारे पास में है, जिसमें राकेश टिकायत यह कहते हुए नज़र आए है हैं कि हाल जोतने वाले जो हाथ है न, यह हाथ नहीं जोड़ेंगे एक बार राकेश ठीकाट को राकेश ठीकाट को एक बार सुनाया जाये जहां पर राकेश ठीकाट की एक TPs कहस रो हुआ लाफ ले कि हां एक बार चला जो बूकति है, कियो कि आदार पे किम से ते होगी जिना भी से देड़ा है और हमने कहें जिए आप हाल जोतने वाला आतरी जोड़ागा आप से लेगा आपकी लोग पापने लोग का यह तो आपने एक खबर देखिए लिकिन किसान अंदोलन कारियों ने बहुत बड़ा एलान कर दिया है कि 18 फरव किसान आंदोलन में इतने हतियार सामने आएंगे अगली बड़ी खबर एक ये बहुत बड़ी खबर है सुमन अरपन आपको जरूर ये खबर देखनी चाहिए MP की खबर है किसानों का पैसा बटोर कर कमपनी फरार हो गई है केस दर्च कराने के लिए किसान संगर्च कर रहा है MP के बैतूल का ये मामला है बैतूल के सैक्टलों किसानों ने एक कमपनी से किया था कॉंट्राक्ट 2018 में सहजन की खेती करने के लिए कॉंट्राक्ट किया गया कमपनी किसानों को धोका दे करके गायब हो गई तो ऐसे में आप सवाल यह उठता है कॉंट्राक्ट फार्मिंग बढ़ाई जाएगी सुमान अरपड अब आप यह जवाब दें कमपनीया कॉंट्राक्ट फार्मिंग के नाम पर किसानों का पैसा आट करके भाग रही है तो फिर कॉंट्राक्ट फार्मिंग पर आखिर का विश्वास क्यों किया जाए वो कॉंट्राक्ट फार्मिंग जिसे ले करके कृशी कानून में बड़ा प्रावधान किया गया है देखिए राशिद जी अगर कंटेक्ट फार्मिंग के दौरान इस तरह की कोई भी फ्रावड होता है या कंपनिया पैसा लेकर भाग जाती है तो हमारे साविधान ने कानून बनाया है कि आप उस कंपनियों को आप उनकंपरियों पर केस कर सकते हैं मैं इनकी बात नहीं कर रहा है मैं फिर सधाराएं दो रहाँगा 419, 420, 466, 468 फ्रावड, फोजुरी, भर की मैं बात नहीं कर रहा हूँ एक किसान जो हता ना माम अपना केस लडने के लिए लाखों रुपए खर्च नहीं कर सकता आप समझें उसे चाहिए थाली उसे चाहिए दो जून की रोटी केस लडने नहीं जाएगा ऐसे हाला पैदा ही क्यों हो कि उसे बेवकूफ बना कर किसान को बेवकूफ बना करके कोई भी फ्राउड हो जाए कॉंट्रैक्ट फार्विंग के नाप पर फ्राउड नहीं होगा इसकी गैरंटी कौन लेगा ये गैरंटी चाहिए ये नहीं कि फ्राउड हो गया तो जाकर के केस लडो गैरंटी बताईए गैरंटी है राशी जी मैं आपकी बासे पूरी तरह से सहवत हूँ ये हमको नचाता है राद दिन यारो हमारा पेट है मैधारी की तरह मैं मानती हूँ कि किसान की जो समच्चा है लेकिन हमारा जो सॉलूशन ने समच्चा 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 की तरफ हम बढ़ रहे लेकिन जब किसान हमारी समच्चा का जवाब नहीं दे रही है मैं एकी चीज़ पर हूँ कॉंट्रैक्ट फार्मिंग में गैरंटी कैसे मिलेगी जैसे राहूल गांदी ने कॉंटेंट इंटेंट की बात किया यह राजनीतिक पुष्च्च्रेशक हैं आप मुझे गैरंटी की बात कीज़े आई नीड़ गैरंटी इदर दर की बात नहीं मैं आपको कि मैं एक चीज़ बताती हूँ जब आप समाधान की तरफ बैठेंगी समाधान के लिए बैठेंगी तभी तब को ट्रैक्ट फारमिंगे ंगारंटी मैंगे कुणे की बात कर यह का ही मैं किसान के हगी की बात कर रही हूं विरेंद्र बबर जी आप देंनä चाहिता हूं यह seit cinco बादjekt क intéressant . सरकार ने निश्चेत रूफ से उसके अंदर कीज़ को सिचेर किया है। यह कैसा है यह मैं अभी आपको नहीं बनापता मिले को इसकी अभी जानदारी नहीं है और तो निश्चित रूप से किसान के साथ किसी भी प्रकार का नहीं हो कोई भी कमपनी अगर किसानों का पैसा लूट ले तो जाकर के अपना केस लड़ो ये तो अधिकार में हमने आपको दिया ही है आई पीसी के तरफ जाओ, सी आर पीसी देखो, जाकर के वकील करो, चक्कर लगाओ, तारीखो पर जाओ, और अपनी खेटी किसानी चोड़ो गये हैं, टिकेट के बयानों से हसी आती है, ये गुर्णाम चड़ूनी का कहना है, टिकेट ने किया था दो अक्टूबर तक आंदोलन चलने का अइलान, लेकिन कानून वाप्थी तक आंदोलन चलेगा, ये गुर्णाम चड़ूनी ने सीधे तोर पर कह दिया है, और इसी गेट पे, यहां पे, 2018 में, आसुगेस के गोले, गोली, पत्तरवाई सब हो यहाँ, तो दोक्ट बरका तो मना ही पड़ागा ने, गेट पे, यहां बेशी पे ही, और ये तो चला का अब तो जब तक है, उसमें क्या कोई दिक्कत है? योगिश्ट अलान से अगला हम सवाल करेंगे, लेकिन उससे पहले किसान आंदोलन किस तरह से दो फाड़ हो गया है, आपको याद होगा, गुर्णाम सिंग चड़ूनी वर्साइज श्री कुमार कक्का तो हुआ ही हुआ था, राकेश टिकैत वर्साइज दर्शन पाल भी ह चलेगा, गांधी जयनती यानी 2 अक्टूबर तक बैचेंगे, ये राकेश टिकैत ने कहा, तो फिर ऐसे में गुर्णाम सिंग चड़ूनी नहीं कहा, इस तरह का बैयान आप कैसे दे सकते हैं, ये तो बहुत ही हास्यास्पद है, किसानों की आवाज ये है कि 2 अक्टूबर की कोई फाइनल देट कर दी गई है, ये एक संभावना है, और जो तारिक दी गई है, उपके इस तरह का एलान में ये क्या राकेश टिकैत, श्रीव कुमार कक्का, डॉक्तर दर्शन पाल, गुर्णाम चड़ूनी, ये चार लोग एक हैं, ये चार लोग एक हैं, ये दूसर अगर एक हैं, तो एक दूसरे की खिलाफ क्यों बोलते हैं, अगर एक हैं, तो कोई कहता है, बीजेपी आरेसस का एजन्ट, अगर एक हैं, तो क्यों ये कहता हैं, कि बयान पर आसी आती है, अगर एक हैं, तो एक जो है दूसरे की बात काटने में क्यों लगा है, कोई confusion है क्य विचारों का मत्वेद है क्या इसको इस तरह से ना देखा जाए इसको यह देखा जाए कि भी ठीक है उन्होंने कहा है कि दौक्टूवर का कहा गया तो नहीं हो जाते और किसान की फतल का दाम की सुनिश्चित नहीं किया जाता सरकार के द्वारा तब तक किसान आंदोलन चलत अब आप रुके हैं अब आप रुके हैं लेकिन मैं अभी तक कॉंग्रेस की राणनिती और राहुल गांधी की राजणिती समझ नहीं पाया अज़े अरूला बेतार तरीके समझाएंगे अज़े अरुला जी लोगसभा में राहूल गांदी बोल लाए थे कॉंटेंट इंटेंट और ना जाने क्या क्या बोल दिया हम दो हमारे दो प्रधान मंतुई नरेंद्र मूदी के विकलपों को भी ले करके बोल गया 21 मिनट का भाशन दिया लेकिन समझ में नहीं आया कि आपने आपको राहूल गांदी समविधान के उपर समझने लगे है कि आप प्रोटोकॉल के उपर मानने लगे है क्योंकि एक जो लोगसभा या रासभा को जो सभापती होता है ना इसका अधिकार होता है या हक होता है मौन रखवाना कब है कब किसी को खामोश करना है कब किसी को बूलने का मوقा देना है लेकिन राहूल गांधी जो है सबी को अठाया कहा दो मिनट का मौन रख़दे ठीक है सम्विद्नाए हमारी भी किसानों के साथ में है जिनकी मौत हुई ने कौन सा तरिका होता है कि प्रोचो कॉल से उपर चले जाए। और बड़ी बात यह है कि जब भी अपना भाशन दे रहे थे, सामने सभापती की तरफ देख कर नहीं दे रहे थे, आदाय देख रहे थे, या बाय देख रहे थे, ये कौन सी राजलीती है। राशी जी लोग सबा में अपनी बात रखना इधर देखना या उधर देखना मैटर यह नहीं करता मैटर यह करता है ना तो इधर दोर की बात ना कर यह बता कि कारवा कहा लुटा राशी जी ना कार्मा लुटा ना इधर उधर की बात की किसानों की हग की बात की समेजना प्रजट की इसमें तो चाहिए था सादू बाद मिले राहूल गांदी को सादू बाद है कि उन्होंने किसानों को शर्दा सुमन अर्पित किया उन्हें नमन किया इसमें कौन सी बात कर दी, कौन सा कानून और समिधान सुक्र कारे कर दी है, मैं तो नहीं समझता कि प्रोटोकॉल तोड़ा कोई अज ठीक है, आप ये कहते हैं कि प्रोटोकॉल नहीं तोड़ा है, लेकिन हम दो हमारे दो भारती जनता पार्टी को बहुत बूरा लगया है, विरेंदर बबबा जी, हम दो हमारे दो को लेकर कि आपने कोई बयान नहीं दिया, एक जमाने में आप लोग कहते थे थे ना, कि प्रिसाइट्स कि सानों की कोई बात सदन के अंदर हो नहीं रही है, छीक तरीके से, कि सान अंदोलं को लेकर के कोई बात नहीं कर रहा है, विरेंदर बबबा जी नहीं है, लेकिन करमियों में घमासान भी बढ़ेगा, लेकिन घमासान बढ़ने वाला है, तो इसके लिए साइबर आर्मी भ पर देश विरोधी गतिविदियों पर नज़र रखेगा ग्री मंतराले ने इंडियन साइबर क्राइम कॉडिनेशन सेंटर को ये काम सौब दिया है सरकार ने साइबर वॉलंटियर की नियुक्ति का काम शुरू कर दिया है पालेट प्रोजेक्ट के तौट पर जम्मू कश्मीर और त्रिपुरा में इसे शुरू भी कर दिया गया है आनि साइबर आर्मी एक एक चीज़ पर नज़र रखेगी कि कहीं सोशल मीडिया का इस्तमाल किसान आंदोलन के नाम पर किसी खालिस्तानी प्रोजेक्शन के लिए तो नहीं किया जारा, किसी आतंकी गतिविधी के लिए तो नहीं किया जारा, किसी अराजक गतिविधी के लिए तो नहीं किया जारा और इसलिए पूरा एक स्कानर होगा जो सोशल मीडिया कॉंटेंट पर नज़र रखेगा अब कौन सा कॉंटेंट ऐसा होगा जो देश विरोधी की शुईनी में आ जाएगा और इसे ले करके भी कई बाते कही गई हैं अब करके आप देखें जो भारत की संप्रभुता या फिर अखंड़ता के खिलाफ होगा इस कॉंटेंट को माना जाएगा देश विरोधी जिसे भारत की सुरक्षा को खत्रा आ जाए ऐसे कॉंटेंट पर भी स्कैनर है अगला किसी राज की सुरक्षा को अगर खत्रा हो जाता है तो ये भी कॉंटेंट स्कैनर पर है जिसे देश के दूसरे देशों से संबंद खराब होने की सिती आती है ऐसे कॉंटेंट पर भी ग्रीम अंतराले सीधे नज़ा रखेगा सरकारी आदेश का अगर उलंगन होता है तो इन सबी कॉंटेंट पर नज़ा रखा जाएगा लेकिन विरेंदर बबबर जी थोड़ी देर पहले मैं आपके पास में था अब अपनी बात तो आगे बढ़ाएं लेकिन एक चीज़ ये भी बताया कि सोशल मीडिया पर अगर नज़ा रखी जा रही है तो बहुत से लोग ये कह रहा है कि ये तानाशाही है क्योंकि आप लोग कलम को दबाना चाहते हैं विचारों को दबाना चाहते हैं सोशल मीडिया पर जो मुखर विचार आते हैं जिनमें किसी बी तरह की बासनस नहीं होती है जिसमें किसी बी तरह की अजंडा नहीं होता है इसे ही आप लोग दबा लेना चाहते है और इसलिए आप लोग social media cyber army तेयार कर रहे हैं देखिए एक बात में पहले जो पीशे चल रहा था उसके ऊपर रहूँगा 2022 के पंजाब के यूपी के चुनाव और 2021 में जो पाथ गाजियों में चुनाव हो जा रहे हैं उनी चुनावों को लेकर के ये सब जिस परकार से अभी किसान अंगोलन की बात चल रही है जिस परकार में यूपी के अंदर जगा जगा अलगए शेतरों में महाँ पंजाएट की बात चल रही है जिस परकार से अभी कांग्रेस और समाज़ादी पार्टी के परवस्टाः और हमारे ज़ो बात्व किसान यूनियन के परवस्ता है उन्होंने भी ये बार बार कहा कि हम सब लों की कट्टे हो रहे हैं बार्तिय जंता पार्टी के किसी भी कारेकर्टा को किसी भी नेता को किसी भी प्रवस्ता को गाउं के अंदर नहीं गुज़ना दिये जाएगा पंजाब के अंदर स्थानीय मिगाये के जो चुनाव हो रहे हैं उस पर किस प्रकार भान्तिय जन्टा पार्ट्टी के काफिरों पर गारियों पर हमले किये जा रहे हैं यह सब केबल और केवल किताना अंदोलन नहीं एजन्डा केबल चुनावता है रही बात अभी आपने कहा कि राउल गांदी जी ने संसर्थ में जो कहा सब कुछ कहने के बाद सबसे अंत में आप उनका ट्विटर हैंजल देग लीजिए जब उन्होंने कहा कि मैं दो मिनट का शो करता हूं और जिस परकार से उन्होंने ऐसे अगर वाकिए में मुक्तंतर की गरिमा का उलंगन हुआ है या थि अगर संसर्थ के किसी कानून संसर्थ की जगतीवदी चलती है इसके नियम कायद का अगर उलंगन हुआ है तो फिर जो सभापती महुदय है वो एक्षन भी लेंगे ये भी मुमकन है पर आपशन लिया बाता है कि यह मेरा नेता है देखो राकेश ठीकेत हमारे हैं दर्शन पाला आपके हैं गुन्नाम चड़ूनी इनके हैं तो फिर जो श्रीव कुमार कक्का हैं यह किसी और के होंगे क्या इस तरह की कोई चीज चल नहीं है क्या समाजवादी पार्टी किसी राक मैं विवेक भा लेकिन दोसों किसानों के लिए कुछ नहीं बोला है बताते हैं बारती इंता पार्टी कितनी वह हैं सेंसिटीव है किसानों के लिए और आज इनकी जो सांसाद हमामाली जो हलीक अप्रस उतरके यहूं का फसल काट रही थी और एक अप्रस से उड़ गई आज कहीं दिखाई कंपनिया खरी दें एक मिर्स पी आफिक्स करती है बात खतर हो जाएगी इस इतनी से बात आपको समझ में नहीं आ रही है और राशीद भाई आपने बैटती है मुना बड़ा दुक हुआ आपने कहा कि किसान ब्लैक मेल कर रहे हैं दूसरी बात आपने यह कहा कि किसान रॉं रॉंदे लाइख हैं मैंने यह बोला जहां पर योगेश तलान यह कह रहा थे कि किसानों को रॉंदा गया तो मैंने कहा रॉंदने का मतलब यह होता है रॉंदने का मतलब यह होता है कि 26 जनवरी के बाद सलाखों के पीछे किसानों को होना चाहिए था यह मेरा कहने का मतलब है और एड़ोकेट सुमनरपन चुकि आप भारती जनवरी की पैरवी मेरी डिबेट में कर रही है मैं समझ नहीं पा रहा दीप सिधु अंदर है इकबाल सिंग को अंदर कर दिया गया है और लखा सिधाना पर भी नजर है धरमेन सिंग हर्मन को भी सलाखों के पीछे बेजा गया है लेकिन अगर वाकई में 26 जनवरी के अगर कोई आरूपी है या फिर अपराधी समझ में आते हैं कई बड़े-बड़े किसाननेताओं के नाम भी हैं बड़े-बड़े किसाननेताओं के खिलाब F.I.R. भी दर्च की गई है देशद्रों की धाराएं लगाने के संभावनाएं भी पैदा हो रही थी लेकिन अभी तक किसी भी किसाननेता को अरेस्ट क्यों नहीं किया गया इंतजार किस चीज़ का किया जा रहा है सुमान अरपण देखिए जब तक हमारे पास एविडेंस नहीं होंगे तब तक हम किसी को गिरफतार कैसे कर सकते हैं जो कानून है वो साक्षे के अधार पर चलता है सबसे बड़ी बादी अगर 17 दिन के बाद भी अगर आप यह कहती है ना कि एविडेंस नहीं है एक काम करूंगा सुमान अरपण जी मैं परस्नली आपको छेसो एविडेंस भेजूँगा छेसो लिख करके रख लीजे करने के लिए सर्थ चबूतों की अवश्यक्ता होती है दूसरी बात है कि जिस तरह के अभी भाई साब ने कहा कि हर चीज के लिए अभी क्या हम किसानों की बात करें थे 26 जनरी को जो इस देश में हुआ सारे सजिसा ने देखा क्या जिस तरह से सरकार ने आपको राम चे अंदोलन करने की इजाज़त दी और आज आज आप जो हम बात करें किसानों को कभी भी रोधना नहीं किया आपको सविधान ने इजाज़त की शांती पूर धंज़ आप अ अगर वाकई में किसान नेताओं ने अपराद किया है जैसा की कहा भी जा रहा था आप जैसे लोग ही कह रहे थे आप जैसे विशलेशक ही कह रहे थे तो अभी तक कोई भी बड़ा किसान नेता सलाखों के बीचे क्यों नहीं है इस बात का जवाब मुझे अभी तक नहीं मि रखी जा रही है उतरप्रदेश उत्राखंड पंजाब ये तीन चुना होने हैं 2022 में लेकिन 2021 में पांच राजियों के बड़े चुनाओं हैं पर्शिमंगाल केरल तमिलनाट असम और पुडुचेरी बदलते रहें बदलते रहें यूपी उत्राखंड का और पंजाब का जो तादाद आती है यूपी के किसान बॉर्डर पर हैं पंजाब के किसान जो हैं सबसे जादा क्रोधित हैं और हरियाना और राजसान के जो किसान रहें इनमें से ये बहुत ही जादा अग्रेसिव रहें इनमें से यूपी उत्राखंड और पंजाब में इलेक्शन सोने हैं अ आजयरोला जी, कहा यह जा रहा है कि चुनावी फसल काटने के लिए आप लोगों को किसान आंदोलन और किसानों के कंदे पर बंदूग रखने की जरुरत है। किसान का कंधा आप लोगों के लिए कितना मजबूत है ताकि आप लोग निशाना साध सकें। है राकेश टिकेट लाइफ अवने किसी क alcool भी लोगों का। कोई स्विकार क्यों नहीं कर रहा है एक मिनाट गाजी पुर बाड़र जतिन गोस्वामी के साथ राकेश टिकेट लाइफ राकेश टिकेट एक्स्क्लूजिफ जतिन जाना चाहेंगे आज आप कहां जा रहे हैं क्या पर जाएंगे पारियान नहीं एक मिटिंग में क्या होने तो यहीं होता है कि आंदोन कैसे चलागा आगे कैसे बढ़ागा वह सब्सक्राइब क्या लगता है इस तरह की बाते होना इसके पीछे क्या हो सकता है इन्हें पहले बार जो चैनल चलाएगा और जो जो कर रहागा बेरिल को सबको को लेका जाओंगा कहा संपत्ति है त्यारी जो आठ फर्वरी अठारा फर्वरी को लेकर और यूपी में तमाम जगों पर रेल रोकों की बात कहीं गई गया और प्रधान मंतरी जिस तरह से जो आंदोलन जीवी और इस तरह के शब्दों के लगाता रुचार अनारेथ क्या कहीं नहीं कहना चाहिए यह आंदोलन करने वालों का अपमान है जो देश में सहीद हुए थे जो देश को आजाती दिलवाने लोग थे उनका भी अपमान है तो राकेश ठिकैट जी को आप यहां पर सुन रहे थे वो क्या कह र और इस संपत्ती को लेकर के भी कई सवाल उटने लगे हैं राकेश ठिकैट ने जवाब नहीं दिया आप जवाब देना चाहेंगे या डग कर जाएंगे मेरा सवाल अगर आप लोगों को सामना करना हो तो अखले शादा बोल गया चंदा जीवी यानि राम मंदिर के नाम पर चंदा जुटाने वाले जो लोग हैं जो आस्था का प्रतीक हमारे और आपके और 134 करोड हिंदुस्तानियों को है तो आंदोलन जीवी का सामना करना है तो चंदा जीवी अजरुलाजी आप लोगों से जीवी हैं? आजरुलाजी आप लोगों से जीवी हैं? हम तो बुद्धी जीवी हैं, हम तो समाज जीवी हैं, हम तो देश जीवी हैं, हम तो भारत के लिए काम करते हैं, हम तो जी 23 वाले क्या हैं? आजरुलाजी यूदेश तलाम जी विवेच साइलर जी विरेंदर बबबर जी एड़ोकेट सुमन अपर्ट् बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरी डिबेट में साथ में रहने के लिए लेकिन है इतना जरूर है कि किसानों ने बड़ा आवान कर दिया है और इस आवान के ताहित किसानों ने ये कह दिया है और राकेश टिकैट भी ये कहते नजर आएं लेकिन सवाल एक ही उटता है समधान होगा या पर नहीं आंदोलन कितना ज़ादा बढ़ेगा आंदोलन के नाम पर विपक्ष और कितनी राज़नीतिक रोटियां से एक पाएगा और क्या ये बात बिलकुल सही है कि आंदोलन पर नजर तो है लेकिन लेंस और चश्मा लगाए गया है